फिंगेश्वर जन्पत पंचायत अंतरकत ग्राम बिजली में स्रीमत भागवत महापुरान का आयोजन किया गया था वैसे हर जगा ऐसे आयोजन तो होता है पर ग्राम बिजली में बेहद ही अनुठा और अभिनव पहल का आयोजन को खास बनाया गया ताकि समाज में अच्छी सिक्षा वर जागरिती फैले इसी उदेश्य को लेकर ग्राम बिजली में स्रीमत भागवत महापुरान के मंच पर राजिस्तरिये कवी सम्मिलन का आयोजन किया गया जिससे प्रदेश भर से ख्याती प्राप्त कवी पहुँचे थे जिन्होंने हासे क कवी से लोगों को खूम हसाया और वीरस के महफिल में जोस भरा तो वहीं भागवत अचारे त्रिभुवन महाराज जी की बेटी कुमकुम ने अपने सू मधुर आवाज से भजन प्रस्तुत कर लोगों का मन महो लिया आयोजन में खासत और उपस्तित भागवत अचारे त् एक नई सिक्ष्यावज जागरिती समाज में पैदा करने का प्रयास करते हैं देर रातरी तक हुए कवी सम्मिलन में कवी उने दर्शकों को हसने पर मजबूर कर दिया लेकिन लोग धर्म के नाम से जो लड़ाते हैं वो बहुत गलत है साहित्य और कवी से मुझे प्रेम मेरे पुझी गुरुदेव ब्रह्मलीन संद कवी पवन दिवान जी महराज से मिला हुआ है और मैं जीवन भर अपनी भगवत कथा में कवीयों को लोग कर चलूँगा और कवी अपने सब्दों को फिरो करके लोगों के विछ नसाते हैं गुदगुदाते हैं इससे बहुत बला लाभ मिलता है जहां भी इनका भागवत कारिक्रम होता है तो चुनकी पवन दिवान जी के परमसिष से थे ये और इनको साहिते से रूचिव है और हर मंचों पर ऐसे 36 गड़ के ख्याती नाम कवीयों को बुला करके भागवत मंच में कवी सम्मेरन काजन करते हैं जहां अध्यात में से उनको जीने की करा सिखाते हैं वहीं कवी गण जो हैं वरतमान परिवेस को देख करके हासे की रूप में नई सिक्षा समाज में जागरिती पैदा करने का प्रयास करते हैं जितने हम लोग जाती के रहते हैं सब प्रेम से रहते हैं जैसे में भागवत करवा रहा हूं तो यह मेरा खुट कर नहीं पापा का तो सरपंज निशना वोगर बेटा भेल होगे कहा जाजा ही का रहे बेचा जाही का रहे बेचा रहे में नहीं कब हो ही मुर्णा रासों की माला पे सिम्रू में पीकाना जब दो बोलना चाहाँ जाहाँ क्या करोगे पापा का तो सरपंज निशना वोगर बेटा भेल होगे कहा जाती है पापा करे बेचा जाही का रहे बेचा जाही का रहे बेचा जाही का पुंडरू करे लाई for more news updates do subscribe like share and comment clipper 28